प्यारे बच्चों, जेसीईआरटी द्वारा हिंदी इलेक्टिव या हिंदी ऐच्छिक का मॉडल सेट वन बच्चों के रिक्वेस्ट पर आप लोगों को मॉडल सेट वन का आंसर इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अपने चैनल Economics+ पर यदि आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, घंटी के आइकन को दबा लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर करें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है, इस कहानी को पढ़ना है और इससे संबंधित क्वेश्चन के आंसर देना है। तो पहला क्वेश्चन है, वृद्धावस्था किन्हें अपना शिकार नहीं बना सकती है? तो जिन्हें भविष्य की चिंता है, जो कर्मशील होते हैं, उन लोगों को वृद्धावस्था अपना शिकार नहीं बना सकती है। ख का आंसर है, जो लोग जीवन भर शरीर सुख की साधना में लगे रहते हैं, कोई स्फूर्तिदायक कर्म नहीं करते हुए आत्मसंतोष से हाथ धो बैठते हैं। गद्यांश में किन्हें तरुण कहा गया है? तो युवावस्था को। अथवा का क्वेश्चन है, इस कविता को पढ़ना है, इससे जुड़े सवाल के आंसर देना है। पहला का आंसर है, संध्या समय का वर्णन है। ख का आंसर है, यहाँ आसमान से संध्या सुंदरी उतरने की बात कही गई है। ग का आंसर है, तिमिरांचल में चंचलता का नहीं कहीं आभास का आशय है। रात्रि काल में जीव जंतु की सभी क्रियाकलाप बंद होने से शांति छा जाती है। खंड ख, अनुशासन या महिला सशक्तिकरण पर आपको निबंध लिखना है। तो हम लोग अनुशासन पर पहले निबंध लिखते हैं। अनुशासन का अर्थ है शासन में रहना, फिर यह शासन विवेक का हो, अपनी चिंतनशील बुद्धि का हो या अपनी सरकार अथवा अपने समाज का हो। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, इसमें संदेह नहीं है कि उसके हाथ पैर हैं, फिर भी वह अपने आप में पूरा नहीं है। कदम कदम पर जन्म से मरण तक उसे समाज के साथ ही उसकी सहायता की आवश्यकता पड़ती है और साथ ही कुछ नियमों में बंध कर चलने की भी। समाज का नियम है कि हम माता पिता गुरुजनों का सम्मान करें, स्वयं आनंद जिए और दूसरों को भी जीने दे। किसी के धन पर लोभ भरी नज़र ना डाले, किसी को कष्ट ना पहुंचाए, ना तो सामाजिक व्यवस्था को छिन्न भिन्न करे और ना ही सामाजिक शांति को ही। ये सभी सब समाज के शासन या नियम है एवं इनका तत्परता से पालन ही अनुशासन कहलाता है, इसलिए इसे नियमानुवर्तित भी करते हैं। यदि हम छात्र अपने माता पिता गुरुजनों की आज्ञा का पालन करते हैं और सामाजिक मर्यादाओं में बंध कर चलते हैं तो कहा जाएगा कि हम अनुशासित हैं। इसके विपरीत यदि हम अपने माता पिता गुरुजनों की आज्ञा का पालन नहीं करते, उल्टी उनकी अवहेलना करते हैं, अन्य सामाजिकों को क्या कष्ट हो रहा है इसकी चिंता किए बगैर बस जल जलाते हैं, तार काट डालते हैं और दुकानों की लूटपाट करते हैं, जिस जिससे बेमतलब झगड़ा मोल बैठते हैं, तो हम उच्छृंखल कहे जाएंगे, अनुशासनहीन कहलाएंगे। आज आवश्यकता इस बात की है कि हम छात्र अनुशासनहीन या उच्छृंखल न रहकर अनुशासित हो और रचनात्मक कार्यों में अपनी रुचि बढ़ाएं। शिष्टाचार अनुशासन का ही एक अधिक व्यवहारिक रूप है। शिष्टाचार का अर्थ है शिष्ट आचरण और शिष्ट का अर्थ होता है अनुशासन। अतः जो अनुशासित योग्य वह शिष्ट आचरण वाला भी होगा। दोनों में अंतर केवल इतना है कि अनुशासन जहाँ किसी व्यवस्था के नियमों या मर्यादाओं में बंध कर चलने की मांग करता है, शिष्टाचार दूसरों से यथा योग भद्र व्यवहार की। उदाहरण के लिए माता पिता या गुरुजनों की आज्ञा का ही नहीं मानना, जहाँ अनुशासन का उल्लंघन वहाँ समुचित अवसर पर उसका अभिवादन न करना शिष्टाचार की अवहेलना ही रहती है। सबसे बड़ा अनुशासन विवेक का होता है। सही और गलत का सही ज्ञान जिस बुद्धि से होता है उसी को विवेक कहते हैं। विवेकशील व्यक्ति न तो प्रशासनिक अनुशासन का उल्लंघन करता है पर नैतिक अनुशासन का ही। प्रशासनिक अनुशासन के उल्लंघन को रोकने के लिए दंड व्यवस्था भी है, पर नैतिक अनुशासन का उल्लंघन रोकने एकमात्र सद्विवेक ही सहायता होता है। अनुशासनहीनता के विरुद्ध दंड व्यवस्था के चलते हुए भी यदि किसी समाज में व्यापक उछलता है तो सद्विवेक का अभाव है। कारण जो शिक्षा हमें दी जाती है और जिस प्रकार दी जाती है उससे हम लोग किताबी कीड़े भले हो जाए पर हम लोगों में सद्विवेक नहीं आ जाता। इसका एक बड़ा कारण संभवतः यह कि हमारी शिक्षा पद्धति में नैतिक शिक्षा की कोई व्यवस्था नहीं है। अब हमें शिक्षा शास्त्री व राष्ट्र के कर्णधार भी मशहूर करने लगे हैं। शिष्टाचार पारिवारिक एवं सामाजिक सुखों की कुंजी, इसके पालन से व्यक्ति की लोकप्रियता बढ़ती है और जीवन में सुख तथा गरिमा का समावेश भी होता है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अपने परिवार एवं समाज में स्वयं के लिए यथा योग्य सम्मान पाते रहना रहना चाहता है। पर यह तो तभी संभव है जब हम परिवार और उसके बाहर समाज के अन्य सदस्यों को यथायोग्य सम्मान देते रहें, उनके साथ भला बर्ताव करते रहे। यदि हर व्यक्ति अनुशासन और शिष्टाचार के पालन को अपने जीवन का मूल मंत्र मान ले तो क्या परिवार और क्या समाज, पूरे राष्ट्र का भी नैतिक उन्नयन हो सकता है, जो सभी प्रकार के विकास एवं प्रगति का मूल रहस्य है। इसलिए हमें तत्परता से शिष्टाचार और अनुशासन का पालन करना चाहिए। विद्यार्थियों में अनुशासनहीनता आज प्रतिदिन समाचार पत्रों पत्र पत्रिकाओं में हम छात्र अनुशासनहीनता की घटनाओं की चर्चा पढ़ते हैं। आए दिन विद्यालयों, महाविद्यालयों एवं विश्वविद्यालयों में छात्रों द्वारा उत्पात, दंगों, हिंसात्मक वारदातों, छात्राओं के साथ अभद्र व्यवहार के नज़ारे देखने को मिलते हैं। आज छात्र शिक्षकों के प्रति सम्मान की भावना तो क्या सद्भाव भी नहीं रखते। छात्रों की उद्दंडता तथा उच्छृंखलता दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। रेलगाड़ियाँ, बसों, सिनेमाघरों, बाजारों तथा अन्य सार्वजनिक स्थानों में उद्दंड एवं अभद्र व्यवहार करना आज के छात्र के लिए एक आम फैशन की बात हो गई है। अपने उद्दंड एवं उच्छृंखल व्यवहार के कारण छात्र सर्वत्र निंदा के पात्र होते जा रहे हैं। आज छात्रों के अनुशासनहीनता राष्ट्रीय स्तर पर एक विषम समस्या बन गई है। अनुशासनहीनता के कारण हमारे।
छात्र आज ऐसा क्यों हो गए हैं, उसके उदंड और उच्छल होने के क्या कारण है? छात्रों में अनुशासनहीनता एक दिन या एक रात का परिणाम नहीं है और न ही किसी एक कारण विशेष से उद्रपता का जन्म हुआ है। छात्र अनुशासनहीनता के अनेक कारण हैं। अनुशासनहीनता के कुप्रभाव। छात्र अनुशासनहीनता के कुप्रभाव केवल शिक्षण संस्थाओं तक सीमित नहीं है, इसका कुप्रभाव संपूर्ण समाज पर पड़ रहा है। आज समाज के सभी अंग छात्रों के अनुशासनशीलता से त्रस्त हैं, परेशान हैं। छात्रों की अनुशासनहीनता के कारण शिक्षा के स्तर में न तो पतन हुआ है, अन्य क्षेत्रों में इसकी प्रतिक्रिया हुई है। आज देश के नेतृत्व में जो भी ह्रास हुआ है उसके पीछे छात्र अनुशासनहीनता ही है। अनुशासनहीनता एवं पथभ्रष्ट युवक व युवतियों सही नेतृत्व प्रदान नहीं कर सकते। आज अच्छे लोग राजनीति से संन्यास लेते जा रहे हैं, परिणामस्वरूप राजनीति पथभ्रष्ट एवं असामाजिक तत्वों का अखाड़ा बनती जा रही है। गोली और डंडे के बल पर चुनाव जीतने वाला कतिपय सही नेतृत्व प्रदान नहीं कर सकता। सरकारी और निजी क्षेत्रों की नौकरियों में आने वाले युवा पीढ़ी में अनुशासन का अभाव तो साया हो गया जाता है, उसमें कार्यकुशलता का भी पूर्ण अभाव देखा जाता है। मात्र अनुशासनहीनता के कारण आज का छात्र ना तो अच्छा नेता कर सकता है, ना ही अच्छा पदाधिकारी बन सकता है और ना ही अच्छा अध्यापक, ना ही अच्छा अभिभावक बन सकता है। शिक्षा का मूल उद्देश्य है सच्चा और अच्छा नागरिक पैदा करना, परंतु आज हम लुटेरे, अपराधी एवं कदाचारी नागरिक ही पैदा कर रहे हैं। छात्रों में अनुशासन से वर्तमान पीढ़ी तो बर्बाद हो ही रही है, आने वाली पीढ़ी भी भयानक रूप से ग्रसित हो रही है। अब है महिला सशक्तिकरण प्रस्तावना। इस इस सृष्टि के दोनों रूपों को निरंतर चलते रहने के लिए सृष्टा ने सभी जीवधारियों में नर और मादा श्रेणी का निर्माण किया है तथा तदनुरूप उनका शरीर गठन किया है। दोनों में परस्पर सहयोग से ही जीवन की गाड़ी सरलता सुगमता से चलती रहती। दोनों के ही कर्तव्य, अधिकार, कार्य सुनिश्चित है। तदनुसार सृष्टा ने दोनों को स्वभाव प्रदान किए। नारी कोमल, दवाई और संकोची सेवाभावी होती है तो पुरुष कठोर एवं अधिक परिश्रमी होते हैं। नारी का महत्व समाज में नारी का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान वह पुरुषों की सहचरी होती है। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में वह पुरुष से कंधा से कंधा मिलाकर उसे पूर्ण सहयोग प्रदान करती है। किंतु मध्यकाल आते आते नारी का स्थान पुरुषों की स्वार्थपरता, कामलोलुपता आदि के कारण अत्यंत निम्न स्तर पर आ गया। उसके अधिकारों पर कुठाराघात हुआ है तथा उसे कार्यक्षेत्र सीमित हो गया। वह पुरुषों के मात्र भोग की वस्तु समझी जाने लगी है। अंग्रेजी नाटककार ने यहाँ तक कह दिया है कि व्यभिचारिणी दुर्बलता तेरा नाम ही औरत है। विदेशियों को काम लोलुपता निगाहों से बचने के लिए पर्दा प्रथा प्रारंभ में नारी घर की चारदीवारी में कैद हो गई तथा शिक्षा के प्रति भी नारी उपेक्षित रही। समाज में नारी का स्थान। भारतीय दर्शन, संस्कृति, परंपराओं में नारी को पुरुषों से भी ऊंचा स्थान दिया गया है। यत्र नार्यस्तु पूज्यते रमन्ते तत्र देवता। नारी देवी, वह माँ भी है, बहन भी है और पुत्री भी है। पत्नी के रूप में वह सहचरी है। पराई स्त्री को माता कहा गया है। मातृवत् परदारो रेशु भारतीय वाग्मय में नारी को इतने ऊंचे स्थान पर प्रतिष्ठित किया गया कि जबकि पाश्चात्य देशों में मात्र उसे उपभोग की वस्तु अथवा सुविधा की साझेदारी माना गया है। प्राचीन काल में नारी शिक्षित, विदुषी एवं कर्तव्यपरायणा होती थी। ज्ञान, विज्ञान, अध्यात्मक, लोकाचार सर्वत्र पुरुष में कम नहीं होती थी। गार्गी, आपला, अरुंधति, सावित्री आदि अनेकों महान नारियों के नाम इतिहास के पन्नों में अंकित है। नारी जागरण एवं नारी शिक्षा हेतु प्रयास। आधुनिक काल आते आते नारी पैरों की जूती समझे जाने लगी, उन पर अनेक अत्याचार होने लगे, लेकिन अब नारी जागरण, नारी स्वतंत्रता आंदोलन, नारी सशक्तिकरण की दिशा में सार्थक प्रयास तथा उसके सुपरिणाम सामने आ रहे हैं। स्वामी दयानंद का नारी शिक्षा, राजा राम मोहन राय की सती प्रथा उन्मूलन तथा महात्मा गांधी का नारी उत्थान का अभियान काफ़ी सफल रहा तथा नारी सशक्तिकरण की दिशा में मील का पत्थर सिद्ध हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप नारी की सामाजिक, शैक्षणिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक स्थितियों में क्रांतिकारी परिवर्तन आए। उपहास। सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा महिला उत्थान के लिए अनेक प्रयास किए जा रहे हैं, परंतु जब भी तक समाज जागरूक नहीं होता है और नारियों के प्रति सहिष्णुता का दृष्टिकोण नहीं बदलेगा तब तक पर्याप्त सफलता नहीं मिलेगी। आज आवश्यकता है कि पुरुष समाज अपने दृष्टिकोण को बदले, नारी को सच्चे हृदय से ऊपर उठकर समकक्ष लाने का प्रयास करे और उसकी प्रगति में अड़ंगा डालने से बाज आए। साथ ही नारियों का भी दायित्व है कि अपने दाम्पत्य और पारिवारिक जीवन को स्वच्छ और सफल बनाते हुए तो त्याग, स्वाधीनता, लज्जा आदि दैवीय गुणों को न त्यागे, वरन सेवावर्ती तथा कर्तव्यपरायण बनी रहे। अभी इस दिशा में काफ़ी प्रयास करने की आवश्यकता है। ख अर्थशास्त्र की पढ़ाई नहीं हो रही है, इसके लिए प्रधानाचार्य को पत्र लिखना है। सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, प्लस टू उच्च विद्यालय गोपीकांदर दुमका, यही मैं पोस्टेड हूँ। विषय अर्थशास्त्र विषय के पढ़ाई के संबंध में महोदय, सविनय निवेदन है कि मैं सुरेश कुमार आपके विद्यालय के बारहवीं कक्षा छात्र हूँ। मैं कला संकाय का विद्यार्थी हूँ और मेरा एक विषय कारण इस विषय तैयारी अधूरी है। सभी छात्र इस विषय को लेकर परेशान है। अर्थशास्त्र की पढ़ाई विगत दो महीनों से नहीं हो रही, जिसके लिए जिसके कारण से परीक्षा अच्छी नहीं हो, हो पाएगी। अतः आपसे विनीत निवेदन है कि यथाशीघ्र इस पढ़ाई के विषय की पढ़ाई शुरू की जाए ताकि परीक्षा की तैयारी हम हमारी हो जाए। आशा है आप शीघ्र कोई ना कोई विकल्प निकालेंगे। आपका विश्वासी दीपक कुमार। गा का है गा का आंसर है सेवा में संपादक प्रभात खबर रांची, विषय नगर में बढ़ते प्रदूषण का खतरा। महोदय, आपके सम्मानित दैनिक समाचार पत्र के माध्यम से स्थानीय निकाय, उच्च प्रशासनिक पदाधिकारियों एवं अध्यक्ष प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड झारखंड का ध्यान झारखंड राज्य के नगरों में बढ़ते प्रदूषण तथा अनियंत्रित पेड़ पौधे के कटाई के खतरों की ओर आकृष्ट करना चाहता हूँ। विदित है कि पेड़ों की कटाई बेरोक टोक हो रही है, जिसके परिणामस्वरूप संपूर्ण क्षेत्र वृक्षविहीन हो गया है। इससे पर्यावरण पर भी गंभीर प्रभाव पड़ा है। नगरों में प्रदूषण के मुख्य कारण विभिन्न प्रकार की गंदगियाँ हैं। इसमें घरेलू कूड़ा करकटों, पॉलीथीनों के यंत्र तंत्र फैलाव, नाली नलियों की बुरी हालत, मल जल स्राव, अस्पतालों एवं निजी नर्सिंग होम के जैव कचरे, गंदे पोखर और तालाब, कल कारखानों के भीतर लोगों के गंदे आदतों एवं दृश्य और अदृश्य कारणों का योगदान है। वाहनों के कारण वायु प्रदूषण तेजी से बढ़ रहा है, इससे लोगों के का स्वास्थ्य भी प्रभावित हुआ है।
अतः सभी संबद्ध पदाधिकारियों से आग्रह कि झारखंड राज्य के प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए त्वरित कार्रवाई की जाए। स्थानीय निकाय और प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड हरकत में आए और प्रदूषण रोकने के कारगर उपाय करें। अन्यथा यह, यह दिन दूर नहीं जब प्रकृति की गोद में बसी राज्य के नागरिक प्रदूषण जनित व्याधियों से ग्रसित होकर असमय काल के गलाल समाने लगेंगे। सर धन्यवाद। आपका विश्वासी दीपक कुमार। लिख देना है यहाँ पर नाम और दिनांक दे देना है। अब घ का आंसर है समाचार लेखन। तो समाचार किसी भी ऐसी ताज़ा घटना, विचार या समस्या की रिपोर्ट है जिसमें अधिक से अधिक लोगों की रुचि हो और उसको अधिक से अधिक लोगों पर प्रभाव पड़ रहा हो। लेखन द्वारा किसी समाचार पत्र और अन्य माध्यम से जनता को इस प्रकार से सूचना देना, जागरूकता और शिक्षित बनाना तथा मनोरंजन करना समाचार लेखन होता है। पत्रकारीय लेखन का संबंध वास्तविक घटनाओं, समस्याओं या मुद्दों से होता है। यह अनिवार्य रूप से तथाकालिकता और पाठकों की रुचि और आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर किया जाने वाला लेखन है। समाचार लेखन की विशेषताएं। समाचार के तत्व। समाचार में रोचकता, नवीनता, निष्पक्षता और विश्वसनीयता का होना अपेक्षित है। विशाल समुदाय के लिए लेखन। अखबार और पत्रिका के लिए लेखक और पत्रकारों को ध्यान में रख, रखना होता है कि वह एक ऐसे विशाल समुदाय के लिए लिख रहा है जिसमें एक विद्वान से लेकर कम पढ़े लिखे मजदूर और किसान सभी शामिल हैं। सहज, सरल और रोचक भाषा शैली। पाठकों के भाषा ज्ञान के साथ उनके शैक्षणिक ज्ञान और योग्यता का विशेष ध्यान रखते हुए समाचार लेखन जटिल से जटिल एवं गूढ़ से गूढ़ विषयों को भी अत्यंत सहज, सरल और रोचक भाषा शैली में लिखता है ताकि उसकी बात सबकी समझ में आसानी से आ जा सके। उल्टा पिरामिड शैली। समाचार लेखन उल्टा पिरामिड शैली में किया जाता है। इस शैली में किसी समाचार, घटना, समस्या या विचार के सबसे महत्वपूर्ण तथ्य, सूचना या जानकारी को सबसे पहले अनुच्छेद पैराग्राफ में लिखा जाता है। उसके बाद महत्व के घटते क्रम में महत्वपूर्ण बातें लिखी जाती है। छह का कार। समाचार लिखते समय पत्रकार मुख्यतः छह काकारों का उत्तर देने का प्रयत्न करता है। यह छह काकार हैं: क्या हुआ, किसके साथ हुआ, कहाँ हुआ, कब हुआ, कैसे और क्यों हुआ। किसी समाचार की घटना की रिपोर्टिंग करते समय इन छह काकारों पर ध्यान देना आवश्यक होता है। इन दो समाचार के इंट्रो, मतलब यहाँ इंट्रो, समाचार के इंट्रो या मुखड़े का आशय यह है कि समाचार का पहला पैराग्राफ समानता समाचार का मुखड़ा इंट्रो कहलाता है। इसमें आरंभ की दो तीन पंक्तियों में समानता तीन या चार ककारों को आधार बनाकर समाचार लिखा जाता है। यह चार ककार है: क्या, कौन, कब और कहाँ। समाचार की बॉडी। समाचार के मुखड़े यानी इंट्रो को लिखने के बाद समाचार की बॉडी are समापन आता है, जिसमें छह में से दो शेष ककारों कैसे और क्यों जवाब दिया जाता है। खंड ग जो आपके पाठ्यपुस्तक पर आधारित क्वेश्चन है, तो क का आंसर है भरत राम का प्रेम तुलसीदास। शीर्ष कांकित कविता के इस काव्यांश में भरत ने अपने प्रति राम के विशेष कृपालु स्वभाव पर प्रकाश डाला। वे कहते हैं, हे स्वामी, मैं आपके स्वभाव से भली भांति परिचित हूँ। आपने अपराधियों पर भी कभी क्रोध नहीं किया। मुझ पर सदा आपने विशेष स्नेह और कृपा बनाए रखी। खेल खेल में भी आपने मुझसे बदला लेने की बात कभी नहीं सोची। इस अवतरण की भाषा अवधि है, छंद चौपाई है। निज नाथ और खेलत खुनिस में शब्दानुप्रास अलंकार है, रस शांत है, आश्रय भरत और आलंबन राम है। ख का आंसर है प्रसंग। प्रस्तुत काव्यांश बारह मास नामक कविता से उद्धृत उसके रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी जी हैं। इस काव्य में विरहिणी नायिका नागमती भ्रमर एवं कौवे द्वारा अपने पति रक्तसेन को संदेश भेज रही है। व्याख्या। नागमती कहती है कि इस अगहन मास की ठंडी एवं असहनीय आग से मुझे विरहिणी का हृदय जल जल कर तुम्हारे विरह में सुलग रहा है और राख हुआ जा रहा है। मेरे इस विरह के दुख एवं कष्ट को मेरे कांत, मेरे स्वामी तुम नहीं समझ रहे हो। मेरा यौवन मेरे जीवन को भस्म किए भस्म किए जा रहा है। विरह की आग तो को तुम क्यों नहीं समझ पा रहे हो। विरहिणी प्रिय मिलन में असमर्थ होने पर भौरे तथा कौवे को अपना संदेशवाहक बनाकर अपने पति का संदेश पहुंचाने हेतु कह रही है कि हे भौरे और कौवे, तुम मेरे पति से कहना तुम्हारी पत्नी विरह की आग में जलकर मर गई है। उसकी आग से जो धुआं निकलता है उसी के कारण हमारा रंग काला पड़ गया है। चौथा का आंसर है आपका, माघ महीने में पाला पड़ने के कारण विरहिणी नायिका पिया वियोग में जड़वत हो गई है। पति के बिना भयानक ठंड रजाई ओढ़ने से भी दूर नहीं होती। विरहिणी कहती है कि हे मेरे जिया पिया बिन कांपता रहता है। वह कहती है विरह के कारण मैं आंखों में आंसू बहते हैं तो ऐसा लगता है जैसे बादल जल बरस रहे हो। उनका पानी शरीर के अन्य अंगों पर बाण के चीरने के समान कष्टदायी लगता है। इस पद में विरहिणी की वेदना का मार्मिक चित्रण प्रस्तुत किया गया है। ख का आंसर है, राम के वन चले जाने के बाद उसकी एक एक वस्तु को देखकर माँ कौशल्या का हृदय फटता है। उससे जुड़ी प्रत्येक स्मृति उसके हृदय को सहलाती। इन दोनों ही पदों में माता कौशल्या की व्याकुल मनोदशा, वियोग, वात्सल्य एवं मार्मिक वर्णन हुआ है। ग का आंसर है, इस उदाहरण का तात्पर्य है कि कवि ने प्राण प्रीतम सुजान की दर्शन की प्यास में अटके हुए हैं। वे अब निकलने वाले हैं, इसलिए उनका प्राण चाहता है कि वह प्रिया को एक बार आने का संदेश तो सुन ले, उसके बाद वह विसर्जित होकर भी दुखी नहीं होगा। पांचवा का आंसर है, लोमड़ी रोजगार पाने के लालच में स्वेच्छा से जा रही थी क्योंकि शेर ने यह प्रचार कर रखा था कि उसके मुंह के अंदर रोजगार का दफ्तर था। लोमड़ी का कहना था कि शेर के मुंह में समाकर वह रोजगार के दफ्तर में आवेदन पत्र देगी और उसे रोजगार मिल जाएगा। ख का आंसर है, सिंगरौली के उस गांव का नाम अमझर पड़ गया था जो आमों से घिरा हुआ था और जहां आम झरा करते थे।
जब से नावा गांव के अट्ठारह गांवों को उजाड़ दिए जाने की सरकारी घोषणा हुई थी, तब से वहां के आम के वृक्षों पर सूनापन छा गया था। वे अपने आप सूखने लगे थे और उनमें फल लगना बंद हो गया था। इसी कारण अमझर गांव में सूनापन व्याप्त हो गया था। गा का आंसर है, उस छोटी सी मुलाकात ने संभव के मन को झिझोड़ दिया। दूसरा है, संभव का मन बेचैन हो गया, उसने उसका पीछा किया परंतु न मिली। तीसरा, अगले दिन के लिए वह पंडित जी से कहकर गई थी। संभव ने अगले दिन वह पंडित जी से कहकर गई थी। सारी रात उसने करवटें बदलते काटी। सुबह होने के इंतजार में न जाने किन किन स्मृतियों में वह खोया रहा। छठा है, जीवन में इस प्रकार किसी लड़की से अकेले में वह पहली बार वह कुछ भी क्षणों के लिए मिला, परंतु इतना भाव विभोर हो गया कि पुनः मिलने की उत्सुक व बेचैन सा हो गया। अगले दिन मिलने की तड़प उसे सता रही थी। छठा का आंसर है, निर्मल वर्मा की कृति है रात का रिपोर्टर और एक चिथड़ा सुख। इसी का अथवा का आंसर है पाँच जुलाई उन्नीस सौ छियालीस, फतेहपुर, उत्तर प्रदेश। सातवां का आंसर है कोयैया कमल की भांति ही एक जलपुष्प है। इस पुष्प को कुमुद या कोकाबेली भी कहा गया जाता है। जहाँ कभी भी पानी का जमाव होता है, ताल या गड्ढों में यह फूल खिल जाते हैं। यह फूल भारतवर्ष में सर्वत्र पाया जाता है। इस फूल के बारे में कहा जाता है कि वह चांदनी रात में ही खिलता है। कोइया और चंद्रमा का एकनिष्ठ प्रेम एक मिथक के रूप में प्रचलित है। ज्योत्सना भरी रात में खिली हुई चांदनी और कोरैयों की पत्तियां मिलकर एकाकार हो जाती है। कोरैया की गंध विलक्षण होती है, उसकी मदमाती गंध को जानने वाला ही जान पाता है। इसी का अथवा का आंसर है खाओ उजाड़ू सभ्यता का आशय स्पष्ट है। आज की सभ्यता अधिकाधिक उपभोग आधारित सभ्यता है। उपभोग सामग्रियों के उत्पादन के हमने नदी, तालाबों, कुओं को उजाड़ दिया है। वनों के अंधाधुंध कटाई से पर्यावरण में घोर असंतुलन आ गया। वर्षा में कमी आ गई। भूगर्भ का जल स्तर तेजी से गिरता जा रहा है। धरती गर्म हो रही है, वातावरण गर्म हो रहा है, ध्रुवों की बर्फ पिघल रही है, लद्दाख में बर्फ जमने की बजाय पानी गिर रहा है, बाड़बेरा डूब रहा है, यूरोप अमेरिका में गर्मी बढ़ रही है। यह सब क्षयी विकास का नतीजा है। हमने प्रकृति पर्यावरण के क्षरण की चिंता छोड़ दी है, जैव विविधता को नष्ट कर दिया। इसका परिणाम आज की दुनिया की तबाही की ओर बढ़ना है। पहले लोग प्रकृति में जितना लेते थे उतना देने की कोशिश भी करते थे। वन पेड़ काटते थे तो लगाते भी थे। उपभोग के साथ साथ संरक्षण चलता था। आज यह बात भुला दी गई है। मालवा भी इस खाऊ उजाड़ू सभ्यता की मार से बच नहीं पाया है। जहाँ डग डग रोटी और पग पग नीर की बहुयातात थी, वहाँ भी अब दुष्काल पड़ने लगा है। प्रभाव जोशी ने रिकॉर्ड के आधार पर इस सच को उजागर किया है, इसलिए उनके द्वारा लिखित पाठ का शीर्षक अर्थपूर्ण है।
आठवां का आंसर है विश्वनाथ पर निम्नलिखित अत्याचार हुए। पहला, दूध छीन जाना। विश्वनाथ अभी कुछ ही बड़े हुए थे कि उनके छोटे भाई ने जन्म ले लिया। माँ छोटे भाई के दूध पिलाने लगी और उसका दूध पीना बंद हो गया। छोटा भाई माँ का पौष्टिक दूध पीता और वह गाय का बेस्वाद दूध पीते। दूसरा है दाई द्वारा पालन पोषण। छोटे भाई के जन्म लेने के बाद विश्वनाथ का माँ का दूध पीना बंद हो गया था। साथ ही उन्हें पालन पोषण के लिए दाई को सौंप दिया गया था। वह उनको जमीन पर एक बिछौने पर लेटा देती थी और वह चुपचाप चांद को देखते रहते। माँ का दूध छूटना और दाई द्वारा पालन पोषण विश्वनाथ को अत्याचार लगता है। इसी का अथवा का आंसर है पहला, औद्योगिक विकास। आज मानव विकास के नए नए प्रतिभा छू रहा है। वैसे तो विकास हर क्षेत्र में हुआ है, लेकिन उद्योगों के क्षेत्र में भी विकास अत्यंत तीव्र गति से हुआ। लगातार बढ़ते उद्योगों ने वातावरण पर बुरा प्रभाव डाला है। इन उद्योगों से निकलने वाली गैसों ने पृथ्वी के तापमान को तीन डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया, जिससे मौसम में काफ़ी परिवर्तन आ गया। सर्दी, गर्मी तथा बरसात तीनों की मात्रा और समय भी छिन्न बदलाव हुआ है। अब वर्षा की मात्रा बीते सालों से काफ़ी कम रह गई है। पाठ में भी कहा गया है कि हम जिसे विकास की औद्योगिक सभ्यता कहते हैं वह उजाड़ की अपसभ्यता है। दूसरा, वायु प्रदूषण। मनुष्य के साथ विकास के साथ प्रदूषण भी काफ़ी अधिक बढ़ गया, जिससे वायु प्रदूषण तो बहुत अधिक फैल गया। फैक्ट्रियां तथा वाहनों के धुएं ने वातावरण को दूषित कर दिया। ये धुएं वायुमंडल में जाकर वर्षा की मात्रा को प्रभावित करते हैं। तो बच्चों, बहुत स्पीड बोले हैं, मेरा तो सांस फूलने लगा है। और आप लोग ज़रूर वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.